बहुत ही गंभीर मामला है। Kiran Patel अकेले के सामने FIR क्यों, मेरा पहला सवाल ये है। उनके साथ अमित हितेश पंड्या, उनके साथ जय सीतापरा, उनके साथ त्रिलोक सिंह, ये तीन और लोग थे। अमित हितेश पंड्या, वो मैंने भी जर्नलिज्म किया तो मैं कह सकता हूं हम लोगों की बिरादरी से है। वो फुलछाब में, राजकोट में, एक जमाने में फुलछाब सौराष्ट्र में बहुत अच्छा न्यूज़पेपर हुआ करता था। आरएसएस से उनके संपर्क है, Modi जी के खास हैं, फुलछाब में वो लिखते थे। उसके बाद Modi जी जब सीएम बने तो उसको लेके आए और सीएमओ में पोस्ट देके बाकायदा तनख्वाह के साथ सीएम बंगलों में बैठ के काम करते थे, आज भी कर रहे हैं। उनका बेटा है अमित पंड्या। कैसे साथ थे वहां? जय सीतापरा के कनेक्शन भी ऐसे ही है। और एक तीसरा राजस्थान का त्रिलोक सिंह है। वहां के जो एसएचओ है मिस्टर गोहर, जहां पे FIR होती है, ये तीन नाम उसी होटल में उसी साथ होने के बावजूद FIR से गायब क्यों है? क्या सिर्फ चीटिंग का केस बनता है? जेड प्लस सिक्योरिटी के साथ अगर कोई गलत तरीके से जम्मू कश्मीर के सेंसिटिव एरिया में पहुंच जाता है तो आप उसके साथ खिलाफ चीटिंग का मामला करोगे या देशद्रोह का होगा? कोई अखबार वाला थोड़ा इधर उधर लिखता है Modi जी के खिलाफ तो देशद्रोह बन जाता है। ये उनके फैमिली मेंबर के साथ जो प्यार भरा टच Modi जी का है, ये Kiran Patel के फैमिली के साथ। अगर वो 400 बीसी करने वाला था तो आईबी कहां थी? आपकी इंटेलिजेंस ब्रांच पता नहीं चलती थी कि ये आदमी ऐसा है। ये देश के गृह मंत्री के साथ उनकी सेल्फी है, हाँ सेल्फी है उनका। ये जेपी नड्डा जी के साथ उसका पूरा परिवार है।
अब इससे ज्यादा, इससे ज्यादा क्या हो सकता है? एक संगीन मामला है। छोटी मछली को कांटे में डाला जाता है कुछ बड़ा करने के लिए, बड़ा पकड़ने के लिए। क्या थी साजिश, कैसे वो जेड प्लस के साथ जम्मू कश्मीर में और क्यों क्या कर रहे थे, ये तीन लोगों का नाम क्यों नहीं है? बहुत सारे सवाल हैं। सिर्फ चीटिंग की FIR करके इससे राष्ट्र की सुरक्षा के साथ ये खिलवाड़ है और इसको हल्के से सरकार लेके या मीडिया में भी जिस तरह से बहुत हल्के से इसको लिया जा रहा है, ऐसी छोटी बात नहीं है। मैं उम्मीद करता हूं कि कभी ना कभी इसका बड़ा सच जरूर बाहर आएगा।